भक्तों जय भोलेनाथ। आज की जो वीडियो है उसका उद्देश्य ये है कि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप आना चाहते हैं माता वैष्णो देवी अमरनाथ जी यात्रा के साथ साथ, तो और कहाँ जा सकते हैं, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण जगह है। जैसे कि आप दूर दराज से आ रहे हैं, कोई महाराष्ट्र से आ रहा है, कोई राजस्थान से आ रहा है, कोई हैदराबाद से आ रहा है, कोई असम से आ रहा है, तो बार बार तो आए नहीं जाता। तो जब जम्मू एंड कश्मीर में आप एंटर कर रही हैं और माता वैष्णो देवी भी आएंगे इस यात्रा के साथ साथ, तो आप और कहाँ जाएं जिससे कि आपकी यात्रा में और चार चांद लग सकें और इसको भी यादगार बना सकें। तो बता दूं आपको, जो जगह आपको बताने वाला हूं उसका नाम है shiv khori, जो कि भगवान शिव के साथ ही जुड़ी हुई है। shiv khori जो है कटरा से, जो कि वैष्णो देवी का बेस कैंप है, वहाँ से तकरीबन पड़ता है 80 किलोमीटर। और वहाँ पे जाने की दो तरीके हैं, या तो आप जो है लोकल बस करेंगे जो कि प्राइवेट ऑपरेटर द्वारा चलाई जाती हैं, या फिर आप टैक्सी करेंगे। बता दूं आपको, 80 किलोमीटर करने के लिए आपको 80 किलोमीटर जाना भी है, वापस भी आना है। तो अगर तो आप बस करेंगे तो बस वाले आपसे चार्ज करते हैं टू फिफ्टी रुपीज़ पर मेंबर। और वो जो बस होती है वो होती है two by two fifty seater bus होती है, जिसके अंदर आपको लगते हैं पूरे 12 घंटे। 12 घंटे तो मिनिमम है कम से कम, अगर कोई गाड़ी में ब्रेकडाउन नहीं होता तो, किसी भी तरह की समस्या नहीं आती बस को लेके, ट्रैफिक जाम को लेके, तो 12 घंटे तो आपके कहीं नहीं गए। और वहीं अगर आप बात करते हैं टैक्सी की, तो टैक्सी वाले चार्ज करते हैं आपसे तकरीबन बाईस सौ रुपये, जो कि छोटी गाड़ी होती है जिसमें आपके 5 लोग या 4 लोग बड़े आराम से आते हैं, 4 लोग बड़े आराम से आ जाते हैं, और वो चार्ज करते हैं बाईस सौ तेईस सौ रुपये। तो एज़ पर बजट अगर आपको चलना है तो आप बस भी कर सकते हैं, और अगर आपके पास समय कम है और टैक्सी अफोर्ड कर सकते हैं तो आप टैक्सी भी कर सकते हैं। डिफरेंस की बात करूं तो बहुत सारे पड़ाव ऐसे आते हैं, जैसे रिवर राफ्टिंग पॉइंट है वहाँ पे, ठीक है, और जैसे हम जाते हैं पहाड़ों के अंदर तो जहाँ पे आप चाहो टैक्सी को रुकवा सकते हो, लेकिन बस वाला नहीं रोकता, बस वाला सीधा ही जाएगा अपने अड्डे पर। नंबर 2, आप 4 लोग हैं ना, तो आपको किसी की वेट नहीं करनी। बस वाला जब आपको ड्रॉप करेगा बस स्टैंड पे, वहाँ पे अपना shiv khori बेस कैंप में, तो वहाँ पे आपको स्टॉप रुकना पड़ेगा, क्यों औरों के रुकना पड़ेगा, वेट करनी पड़ेगी कि जब बाकी लोग आएंगे तभी बस चलेगी, तो आप उनके ऊपर कहीं ना कहीं डिपेंड हो जाएंगे। लेकिन अगर आपकी टैक्सी अपनी खुद की है तो कोई डिपेंडेंसी नहीं है। तो ये होते हैं पैरामीटर। अब हम बात करते हैं कि हम वहाँ पे जाएँ जाएँ तो उसकी कथा क्या है, वो क्या कहते हैं, उसका रहस्य क्या है। जैसे हमको पता है कि हमें गुफा में जाना है श्री अमरनाथ जी की, तो वहाँ का रहस्य क्या है, वहाँ की इंपॉर्टेंस क्या है। तो बता दूँ आपको, जिसकी मैं बात कर रहा हूँ shiv khori की, वो जम्मू के एक ज़िला पड़ता है, रियासी ज़िला डिस्ट्रिक्ट पड़ता है, जहाँ पे shiv khori नामक गुफा है। और वो जो गुफा है ना, 150 मीटर लंबी गुफा है। और इस गुफा के बारे में कहा जाता है कि यहाँ पर भगवान शिव जो है ना, साक्षात अपने पूरे परिवार के साथ, माता पार्वती, भगवान गणेश और कार्तिकेय के साथ विराजमान है। ऐसी मान्यता है कि इस गुफा के दूसरे छोर पर जो है ना, वो श्री अमरनाथ जी की पवित्र गुफा है।
तो यहाँ पे भी आपको एक्सपीरियंस वही मिलेगा जो amarnath में मिलेगा, बस फ़र्क इतना है कि वो बहुत हाइट पे है, ये इतना हाइट पे नहीं है, वहाँ बर्फ़ है और यहाँ बर्फ़ नहीं है, इतना फ़र्क है। लेकिन अगर हम बात करें ना गुफा की, तो उसका जो पूरा स्ट्रक्चर है वो आपको बिल्कुल ऐसा लगेगा कि जैसे हम गुफा से अभी निकले और वहाँ यहाँ से एंटर किए और वहाँ से निकले। बट बता दूँ आपको कि पुरानी कथाओं के अनुसार भस्मासुर नामक राक्षस को भगवान शिव ने ना यहीं भस्म किया था। और इस गुफा में ये भी कहा जाता है कि इस गुफा में भगवान शिव के दर्शन के बाद जो व्यक्ति इस गुफा से आगे बढ़ा वो कभी लौट के नहीं आया। तो कुछ साल पहले सरकार ने इसके ऊपर पाबंदी लगा दी और उस रास्ते को बंद कर दिया। लेकिन जब आप दर्शन के लिए जाएंगे ना, बता दूं आपको, तो वहाँ पे दो रास्ते हैं, एक लेफ्ट हैंड साइड पे, एक राइट हैंड साइड पे। जो लेफ्ट हैंड साइड है ना, वो आपका जाएगा पवित्र गुफा, जो कि आपको डेढ़ सौ मीटर पूरा चल के जाना है गुफा के अंदर, और वहाँ आपको पूरा अभाव होगा कि जैसे वहाँ पे कबूतर भी हैं, बड़ी बड़ी गुफाएँ हैं, किसने खोज की थी, वहाँ सब कुछ लिखा हुआ है। आपको बहुत ही अच्छा अनुभव लगेगा। और वहीं अगर आप जाते हो राइट हैंड साइड लाइन से, तो वहाँ पे आप जब जाएंगे तो सीधा आप गुफा के अंदर एंटर कर जाएंगे, लेकिन जो बिल्कुल एंड पॉइंट होता है जहाँ पे भगवान शंकर के, माता पार्वती के, गणेश के, कार्तिकेय के और नाग देवता के, वहाँ पे हर चीज़ है वहाँ आपको मिलेगी। और आपको ऐसा आभास होगा कि वाकई में ही कोई चीज़ है जो कि हमें आकर्षित कर रही है अपनी ओर। तो ये जो अनुभव है ना, ये आपको लेना हो तो shiv khori आपको आना ही होगा, क्योंकि ये मेरे कहने से कुछ नहीं होगा, ये आपका आभास लेना है, आपको फील करना है ना, तो आपको एक बार आना पड़ेगा। तो मैंने आपको बता दिया कि पहुंचना कैसे है। दो तरीके हैं आपके पास, या तो आप शेयरिंग बस कीजिए जो कि लेती है ढाई सौ रुपये, बस चलेगी सुबह कटरा से आठ बजे और फिर चलेगी दस बजे। और अगर आप जाते हैं टैक्सी पे तो वो आपके हिसाब से है, आप छः बजे जाएँ, सात बजे जाएँ, आठ बजे जाएँ या नौ बजे जाएँ, इट्स अप टू यू. लेकिन बता दूँ आपको कि जो बस पहले जा रही है आठ बजे, तो आप उनसे ट्राई करना कि उससे पहले ही जाएँ, क्योंकि जो रश होता है ना सारा बसों का ही होता है। अगर आप टैक्सी पे जा रहे हैं तो ट्राई करो कि सात बजे निकल लो, फिर आपको दर्शन बड़े आराम से होंगे। क्योंकि जब होता क्या है, आठ बसें, दस बसें, पंद्रह बसें इकट्ठी भर के जाती है ना, तो वो सारे के सारे लोग वहाँ इकट्ठे पहुँचते हैं, तो वही रश करते हैं। तो अगर आप टैक्सी पे जा रहे हो या बस से पहले जा रहे हो तो कोई प्रॉब्लम होने वाली नहीं है। और बता दूं आपको, वहाँ पे क्लॉक रूम है। क्लॉक रूम के लिए आपको जो भी आपको चार्ज देना है अपनी जेब से, एक रुपया, दो रुपया, पाँच रुपया, दस रुपया, इट्स अप टू यू. वहाँ पे कोई किसी तरह की डिमांड नहीं है, कोई धक्का मुक्की नहीं है, बड़े आराम से दर्शन करवाए जाते हैं। मैं जब दर्शन जब किए तो मैं गदगद हो गया था, और उनका जो आभास जो मैंने अनुभव किया वहाँ पे भगवान शंकर का, मतलब मैं बयान नहीं कर सकता आपको। तो अगर आप जा रहे हैं भगवान अमरनाथ जी की यात्रा के बाद vaishno devi, तो यहाँ पे shiv khori जाना बिल्कुल ना भूलेगा, क्योंकि ये मेरी आपसे पर्सनल राय है। और अधिक जानकारी आपको चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। So I will try to give you answer shortly. So video करता हूँ समाप्त, और कहना चाहूँगा कि जो व्यूअर इस चैनल पर नया है, पहली बार आया है, तो ऐसे यूजफुल कंटेंट के लिए, जानकारियों के लिए सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और जो जुड़े हुए मेरे से पहले से ही, वो अपनी हाजिरी हर हर महादेव जरूर लगाइएगा, कहाँ पे, कमेंट सेक्शन के अंदर। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, अपना ख्याल रखिएगा, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, हर हर महादेव।